हेलो नमस्कार दोस्तों मैं गौरव आपका वेलकम करता हूँ इस इन्फोर्मेटिव वीडियो में इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप एक प्रोफेशनल सर्विसेज वेबसेट बना सकते हैं वर्डपेस में साथ इसाथ कैसे इसका सेट अप करेंगे और कैसे कस्टमा वर्डपेस.org खुद इससे रिकमेंड करते हैं तो कुछ इस तरह का इनका इंटरफेस है वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्यूशन में मिल जाएगी तो यहाँ पर अगर आपकी कोई भी प्लैन पर्चेस करते हैं तो होस्टिंग का प्लैन पर्चेस करते हैं तो आपको इसके तीन प्लैन अवेलेबल होते हैं मैंली बेसिक प्लस और चोइस प्लस तो तीन प्लैन आप इसमें चेक कर सकते हैं 179, 279 और 279 जैसे इस जिए आप 3 प्लैन दे सकते हैं और इनके सर्वर भी आप चेक कर सकते हैं US और इंडिया पे तो जो आपको शुटेबल लगे उस reciprocence database मेरती है, जो कि वह सकता है। और 24-7s support आपको available होता है। तो सेहे स्लेक, पर क्लिक करएंगे, और याuite new domain क्लिक करेंगे। कुकि domain यहां फर अमे case free में available होता है, मातलब domain आपको प्रस्क्राहिक प्रचेश करने है। सिप्पी आपको hosting पर्चेस करने होती है। ये लिए इसको नेश्ट पर क्लिक कर देंगे और जो भी डिटेल है या फिल करके हम इसको पर्चेस कर सकते हैं तो बेसिक यह बोस्टिंग अगर आप 36 मन के लिए खेंदेंगे तो 79 और अगर आप 12 मन के लिए करें देंगे तो 299 179 लगेगा अगर आप 3 यह के लिए इसको पर्चेस करेंगे तो वो सब करने के बाद आप देश सकते 30,000 के सम्टिंग आपको पीमेंट करना होता है बट अगर आप 3 यह की साथ प्लैन के साथ जाते हैं तो आपको only 6444 पर करना होता है जो कि बहुत ही अच्छी बात है तो आप इसके प्लैन को भी चेक कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्यूशन में मिल जाएगी और आप इसको यूज में लेकर अच्छी वेपसाइट कीए तो होप आपने वर्डपेस इस्टोल कर लिया होगा अपने डोमेन पर अब यहाँ पर हम जैसा कि देश सकते हैं कुछ इस तरह क हमारा डेशपूर्ट है वर्डपेस का अब यहाँ पर सबसे पहले हम इंस्टोल करेंगे प्लैगिन्स जो कि बहुत ही इंपोर्टेंट होते हैं इसको हम इंपोर्ट कर लेंगे अच्छी सर्विसिस में अपसाइट बनाने के लिए सबसे पहले क्लासिक एडिटर जो प्लग सब्सक्राइब करने के लिए तो इसको आपको इंस्टोल करना होता है तो क्लासिक एडिटर और योस्ट रस्योमर हो गया है और अपिरेंस में जाकर आप थीम इंस्टोल करेंगे एश्टरा थीम जो कि बहुत ही यूसफुल थीम है जिसको यूज में लेकर हम अच्छी से अपनी वेबसेट बना सकते हैं इसके अंदर तो वह हम इंस्टोल करेंगे जाएंगे या एडि में उपर क्लिक करेंगे वह सचकेंगे एश्टरा अब इस इंस्टोल करके हम एक्टिवेट कर लेंगे झाल अब यह जैसे इंस्टल हो गया इसको टाइम लगता है दोस्तों तो आपको वेट करना होगा इतने टाइम तर बहुत ही प्रीमियम है यह जिसको आप में यूज में लेकर बहुत ही अच्छी लेवल की वेपसेट कर सकते हैं अब इसको हम एक्टिवेट कर लेंगे अब वापिस हम प्लगिन सेक्शन हो जाएंगे अड़ न्यू पर क्लिक करेंगे और एस्ट्रा नाम साही एक प्लगिन हम और होस्टिंग के लिए मैं आपको ब्रू होस्ट रिकमेंड करता हूं जिसकी लिंक आपको डिस्कुशन मिल जाएगी वास से आप जाकर इसे चेक कर सकते हैं अब जो स्टाटेट टेम्टेट है इस लगिन को में इस्टॉल करके अक्टिवेट कर लेंगे जो गेटिंग स्टाटेट भी स्टाटेट टेम्प्रेट हमारे यह इसको स्टाट करेंगे या पर बीडियोर वेबसाइट नाव पर क्लिक करेंगे हम इसमे एलिमेंटर सेलेक करेंगे हम अब यहां पर बहुत सारे आपको टेम्प्रेट दिखे दे रहे हैं इसमें सापकोई भी अपने इसाप सेलेक्ट कर सकते हैं और एक अची वेबसेट कर सकते हैं नुार बहुत शारी premium template भी अवेलेबल है बट हम free template यूज में लेंगे तो प्राफेशनल सर्विस की जो और अब हम वन क्लिक कर अंदर इंस्टॉर कर लेंगे और फिर इसको हम set up करेंगे और के थे को कस्ट्माईजेशन हम करेंगे तो skip & continue पर हम क्लिक करेंगे कर दो करेंगे तो हमारी website जैसे कि आप चेक कर सकते हैं लोड हो रही है सारा डेटा इंपोर्ट हो गया है और लाइव है वेबसाइट करेंगे कैसे करेंगे मैं आपको बताऊंगा और सबसे अच्छी बात ही है तो आपको मुबाइल में भी बहुत ही अच्छी से ओपन होगी क्योंकि ज्यादा ज्यूजर मुबाइल में उपन करते हैं इसलिए वेबसाइट को बहुत ही जरूरी होता है आज के टाइम में तो क्लिक करेंगे उपर और इसको एलिमेंटर टूल की मदद से हम एडिट करेंगे अब आप यहां पर कोई टैस्ट है या कोई इमेज है वह चेंज करना चाहते हैं उसमें एडिट करना चाहते हैं तो वह यहां से कर सकते हैं जैसे हमने इस इमेज पर क्लिक किया चूज इमेज पर क्लिक करके हम अगर को दूर सी इमेज चेंज करना चाहते हैं तो वह यहां से चेंज कर सकते हैं तो हमने इमेज चेंज कर दी है आप चेक कर सकते हैं कि आप बुक कंसलिटेंसी बटेन आपको देखे दियरे इसमें भी आपको लिंक करना चाहते हैं तो वह कर सकते हैं सकते हैं कि आप क्या क्या प्रोफेशनल सर्विसे प्रोवैट करवाते हैं अपने बीजनेस में या अपनी सर्विस सेक्षन के अंदर तो आप यहां दे सकते हैं अपर आप अपने स्टोरी बारे में बता सकते हैं तो यहां पर आप अपने कुछ में बुलेट पोई बता सकते ह तो इसके बारे में आप detail देश सकते हैं और side में आप images तो भी change कर सकते हैं आसानी से बहुत ही आसान है और बहुत ही easy तरीके से आप इसको setup कर सकते हैं और customize कर सकते हैं यहां पर ट्रस्टेड बाइ लीडर से टेस्टिमोने लाज सकते हैं यहां आपके साथ जिस कंपडियों ने काम किया उनके लोगों आप यहां कर सकते हैं अब प्लस के निशान पर मैं क्लिक करूंगा और यहां पर आप कुछ नया चीज आप करना चाहते हैं तो वह भी आप कर सकते हैं तो यहां से इमेज भी तो वह आपने सेलेक कर दी है और यहां से हमने उसको चेंज कर दिया है और यह पिछे की इमेज अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो वह भी आप कर सकते हैं अब यहां फूटर हम इसका सेट अप करेंगे तो यहां कुलिक करेंगे आप करेंगे लोगो निविगेशन मेन्यू उसको हम सेट कर सकते हैं अब यह एड आइटम से क्लिक करके अगर आप कुछ नया आइटम करना चाहते हैं तो यहां से आप कर सकते हैं कुछ मेन्यू के अंदर सिधा ही यह पर लोड हो जाएगा यहां से आप इसको सेट कर सकते हैं कुस्तमाइज कर सकते हैं पप्लिश पेक्लिक करके हम इसको सेट कर सकते तो अमने फूटर भी इसमें चेंज कर दिया है अब हम रोड़ पेस डेश्बूर्ड में लोगिन हो जाएंगे यहां से जिसे हमारी पेज है इसको कॉंटेक्टर को इसको भी हम यहां से चेंज कर सकते हैं यहां से सेट अप कर सकते हैं कस्टमाइजिशन कर सकते हैं जिसए हमने इलिमेटर हम पेश किया था उसाथ पॉस्तरा आ पाप यापश्रड हम इसका सेट आप अपया कर सकते है इस तरह आप बहुत ही है वेड़े और ुब कर सकते हैं वाड़्पेस के अंदर बहुती ट्रस्ट वर्थी कंपनी है जिसको आप यूज में लेकर बहुत ही अच्छे लेवल की वेबसेट आप बना सकते हैं और इसकी लिंक आपको डिस्कुशन में मिल जाएगी और जो भी लेटेस्ट आपर होगा वह आपको आपको आपे अवेलेबल हो जाएगा उमीद आपको वी वीडियो अच्छा लगा तो प्रीस लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू